आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ। अभी राउटनोट करें। प्रति विद्या के लिए किसी गौसी प्रिस्ट पर, ईस्ता के अंतर्गत, यह सं पर हमने दे दिया है Chita को मान। कोई बिंदु है जिस पर इक अंदर गौसी प्रिस्ट के अंदर एक यक आंग आविष्य रखा हुआ कुछ आविश रहने जहां बिंदू R है और बिंदू O है और उसके बीच की दूरी R हमें दी गई है इसके अंतरगत यदि हम देखें तब गौस के प्रमे के अनुसार हम क्या बोलते हैं किसी बंद प्रिस्ट से या बंद प्रिस्ट है से गुजरने वाले संपूर्ण विद्यूद फ्लक्स उस बंद प्रिस्ट के अंदर उपस्थित कुल आवेश का एक अनुपात Epsilon गुना होता है जहां Epsilon क्या बोला है मुक्त आकाश की चुमबक शीलता मुक्त आकाश की चुमबक शीलता अब इसे किस तरह प्रदशित करें इसे यदि समी करण के रूप में लिखें तो हम इसे लिख सकते हैं विद्ध फ्लक्स संपुर्ण विद्ध फ्लक्स किसी बंद प्रिस्ट के अंदर उस पर एक आँख आवेश की मात्रा और मुक्त आकाश की चुमबक शीलता पर निर्भग करता है जहाँ हम देख पा रहे हैं यह बंद प्रिस्ट की सनच्चन है जहाँ यहां फ्लक्स की मात्रा जसे विद्ध फ्लक्स से प्रदेशित क्या गया है यह केवल आवेश पर और मुक्त आकाश के चुमबक शीलता पर निर्भग करता है जहां इसका मांधी नियात होता है आविश्क के मन बदल सकते हैं, आविश्क का मन एक स्थान से दूसरे स्थान कुछ अलग-लग हो सकते हैं इस स्थी पर वह किसी त्रिज्या पर निर्भार नहीं करता, प्रिस्ट वैसे भी एक बंद प्रिस्टिट की कलपना की जाती है जिस पर उसे पास होने वाले या उसे गुजरने वाले फ्लक्स की संख्या को हम प्राप्त कर सकते हैं जहां यदि गौसी प्रिस्ट की त्रिज्या आधी कर दी जाती है तो विदूथ फ्लक्स का क्या होगा? विदुट लक्स की मात्रा निया थी होगी क्योंकि यह गौसी प्रिस्ट की त्रीज या पर निर्भार नहीं करती है। धन्यवाद।